नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छे ढंग से चल रही होगी। और Worksheet के माध्यम से तो आप फन के साथ पढ़ाई कर रहे होंगे, इंटरेस्टिंग पढ़ाई है ये, तो बने रहिए हमारे साथ और अपनी सारी Worksheet की पढ़ाई हमारे चैनल से आप ले सकते हैं, यहाँ उपलब्ध है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. और आज की Worksheet है कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर दो। आज के Worksheet में बच्चों हमें उप विषय राज्य सरकार का गठन पढ़ना है। हमें ये जानना है कि राज्य सरकार का गठन कैसे होता है, राज्य सरकारें कैसे बनती हैं। हम जानते हैं कि हमारे देश में तीन तरह की सरकार काम करती है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और पंचायत स्तर पर सरकार। तो हमें आज राज्य सरकार के बारे में जानना है। हम जानते हैं कि पूरे भारत को प्रशासनिक दृष्टि की सुविधा के लिए अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया है। तो उन राज्यों में कैसे शासन होता है और सरकार का गठन कैसे होता है, इस चीज़ को हम आज जानने और समझने वाले हैं। जैसा कि आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा कि भारत के हर राज्य में एक विधानसभा है। हर राज्य कई निर्वाचन क्षेत्रों में बटा हुआ है। हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है जो विधानसभा का सदस्य यानी विधायक बन जाता है। चुनाव में लोग अलग-अलग पार्टियों की ओर से खड़े होते हैं, इसलिए विधायक अलग-अलग राजनीतिक दलों के होते हैं। जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्र में जीत जाते हैं, राज्य में उस दल को बहुमत में माना जाता है। बहुमत प्राप्त करने वाले राजनीतिक दल को सत्ता पक्ष और अन्य सबको विरोधी पक्ष वाला कहा जाता है। चलिए अब इस बात को समझते हैं कि इतनी बात में इन्होंने हमें कितनी बातें समझाई। मान लीजिए यह एक राज्य है और इस राज्य में कुल बीस विधानसभा क्षेत्र है। वैसे तो कम से कम चालीस होने चाहिए, और उदाहरण के लिए बीस विधानसभा क्षेत्र है और इस विधानसभा क्षेत्र में कई तरह की चार पांच पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं। उन चार पांच पार्टियों में से एक पार्टी है ए। इस पार्टी ने आधे से ज़्यादा सीट पर चुनाव जीत लिया, मतलब इसके जो विधायक हैं इनकी संख्या है ग्यारह या बारह, आप मान लीजिए इनकी संख्या बारह, बीस है तो आधे से दो ज़्यादा बारह हो गया, ग्यारह भी रहता तो काम चलता। अब बचा आठ। तो एक दूसरी पार्टी है जिसके की पांच विधायक जीते हैं, एक दूसरी पार्टी है जिसके दो विधायक जीते हैं, एक और निर्दलीय है वो अकेला जीता है। तो इस तरह से अब यहाँ जिस पार्टी के बारह विधायक हुए वह पार्टी बहुमत वाला माना जाएगा, क्योंकि आधे से ज़्यादा संख्या है इनका।
तो इस पार्टी का सरकार बनेगा। जिस पार्टी के बारह विधायक हैं, यह पार्टी अपने अंदर से मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगी, सरकार में यह काबिज होगी। और बाद बाकी ये सारे विरोधी दल के होंगे, विरोधी दल कहलाएंगे और ये विपक्ष में बैठेंगे, सरकार के उल्टा विपक्ष में ये बैठेंगे और सरकार के नीतियों के विरुद्ध बात करेंगे और सरकार की नीतियों में खामी निकालेंगे, कमी निकालेंगे कि सरकार जो नीतियां बना रही है, जो अपना कार्य कर रही है, उसमें क्या-क्या कमी है, इस चीज़ की ओर सरकार का ध्यान आकृष्ट कराना ही विरोधी दल, विपक्षी दल का काम होता है। अब चलिए नीचे हिमाचल प्रदेश के 2017 के अड़सठ विधान निर्वाचन क्षेत्रों के परिणाम दिए गए हैं, उन्हें ध्यान से पढ़िए तथा नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब आ, हर पाँच साल पर हर राज्य में विधानसभा के चुनाव होते हैं, तो उसी तरह हिमाचल प्रदेश में 2017 में चुनाव हुए और 2017 में हुए विधानसभा चुनाव के परिणाम ऐसे हैं, जैसे कि राजनीतिक दल देख लीजिए। राजनीतिक दल है भारतीय जनता पार्टी, जिसको शॉर्ट में बीजेपी बोलते हैं, इनके द्वारा जीते गए विधायकों की संख्या चौवालीस है, इनके विधायकों की संख्या अड़सठ में से चौवालीस है। और Indian National Indian National Congress INC, यह है, इनके विधायकों की संख्या इक्कीस है। Communist Party of India Marxist Marxist की इनकी विधायकों की संख्या एक है। और निर्दलीय जो किसी पार्टी के विधायक नहीं हैं, उनकी किसी पार्टी से जुड़े नहीं हैं, उनकी संख्या दो है। तो यह यहाँ के अड़सठ सीटों का चुनाव परिणाम है। अब इससे संबंधित हमको उत्तर देना है, लेकिन इतना आप ध्यान रखिए कि आधा से ज़्यादा सीट बीजेपी को आई है तो बीजेपी की सरकार बनेगी यहाँ, और इसके बाद ये सभी विपक्ष में रहेंगे, विरोध में रहेंगे। अब प्रश्न भी है यहाँ पर कि बहुमत प्राप्त करने के लिए किसी भी राजनीतिक दल को कम से कम कितने चुने हुए सदस्यों, विधायकों की आवश्यकता होगी। प्रश्न दो है कि उपरोक्त में से कौन सा दल राज्य सरकार का गठन करेगा अथवा सरकार बनाएगा। प्रश्न तीन है उपरोक्त दलों में से कौन से दल विरोधी दल कहलाएंगे। और फिर यहाँ है कि राज्य सरकार केवल अपने राज्य के अंतर्गत आने वाले कार्यों को ही देखती है, जैसे राज्य की शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़कें, पीने का पानी, बिजली आदि। भारत में कुल 28 राज्य तथा तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी अपनी विधानसभा है। यहाँ एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि हम लोग हमेशा से रटते आए हैं कि भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन यहाँ कहा जा रहा है कि भारत में कुल 28 राज्य तथा तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी अपनी विधानसभा है। तो यहाँ एक शब्द जोड़ा गया, जिनकी अपनी विधानसभा है। तो इस 28 राज्य में से 8 केंद्र शासित प्रदेश में से पांच केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनके पास अपनी विधानसभा नहीं है, तो इस आठ में से पाँच को घटा लिया गया है, शेष तीन बचा। तो यहाँ दर्शाया गया है कि भारत में अट्ठाईस राज्य और तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी अपनी विधानसभा है। बात आपने समझ लिया। और दूसरी बात है कि ऐसे कार्य, हाँ एक और चीज़ इसमें समझाना है, कहा जा रहा है कि राज्य सरकार केवल अपने राज्य के अंतर्गत आने वाले कार्यों को ही देखती है। हाँ, राज्यों की जो सीमाएं हैं, ये हो गया हरियाणा, ये दिल्ली, ये उत्तर प्रदेश, तो इतना इसके अंदर जो कार्य आएंगे उसको यूपी गवर्नमेंट देखेगी, इसको हरियाणा की गवर्नमेंट देखेगी, और इसके अंदर जो होगा उसको दिल्ली की सॉरी आप सरकार देखेगी, जो सरकार दिल्ली में है वो इसको देखेगी। तो इस तरह से अपने क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले राज्य की शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़कें, पीने का पानी, बिजली आदि का देखरेख राज्य की सरकारें करती हैं, जो राज्य के महत्व की हों वो राज्य की सरकारें करती हैं। हमारे यहाँ कार्य भी तीन स्तर पर बटे हुए हैं, एक है केंद्र स्तर पर, दूसरा राज्य स्तर पर, तीसरा समवर्ती सूची। मतलब कि केंद्र सूची, इस पर इसमें कुछ विषय रखे गए हैं जिन विषयों पर अगर कानून बनाना होगा, कोई निर्णय लेना होगा तो केंद्र सरकार लेगा, जो कि राष्ट्रीय महत्व का विषय है, जैसे सुरक्षा, रेल व्यवस्था, संचार, बैंक, सैनिक, पूरे देश की सीमा, ये सभी राष्ट्रीय महत्व के विषय हैं, तो इसको केंद्रीय सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगा। और जो राज्य के महत्व के चीज़ें हैं उसको स्टेट गवर्नमेंट देखेगी। और कुछ ऐसे भी विषय हैं जिस पर कि सेंट्रल और स्टेट दोनों कानून बनाते हैं, उनको हम लोग समवर्ती सूची में रखे हैं। तो संविधान में इसका वर्णन है कि किस विषय पर कानून केंद्र बनाएगा, किस विषय पर कानून राज्य बनाएगा और किस विषय पर कानून दोनों बनाएंगे, केंद्र और राज्य दोनों बनाएंगे। तो वही कह रहा है कि ऐसे कार्य जिनका असर पूरे देश पर पड़ता है, जैसे पूरे देश की सीमाओं सुरक की सुरक्षा, रेल व्यवस्था, संचार, बैंक इत्यादि, ऐसे कार्यों को केंद्र सरकार करती है। तो बच्चों अब चलते हैं हम, यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों के उत्तर के लिए। प्रश्न एक है कि बहुमत प्राप्त करने के लिए किसी भी राजनीतिक दल को कम से कम कितने चुने हुए सदस्यों या विधायकों की आवश्यकता होगी? तो आधे से ज़्यादा, जितने पूरे विधायकों की संख्या होगी उसके आधे से ज़्यादा। उसके बाद प्रश्न दो है, उपरोक्त में से कौन सा दल राज्य सरकार का गठन करेगा अथवा सरकार बनाएगा? तो इसका उत्तर है भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, क्योंकि उसने चौवालीस सीटें हासिल की हैं। तो अड़सठ में चौवालीस सीटें हासिल करना मतलब कि यह आधे से ज़्यादा है। उसके बाद है कि उपरोक्त दोनों में से कौन से दल विरोधी दल कहलाएंगे? तो Indian National Congress, Communist Party of India और निर्दलीय, ये विरोधी दल कहलाएंगे क्योंकि इनकी संख्या कम है। तो बच्चों इसी के साथ ये worksheet समाप्त होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.